नमस्कार, मैं कंचन प्रभा बिहार के दरभंगा ज़िले से हूँ। एक भारत श्रेष्ठ भारत में आपका स्वागत है। आज मैं एक दूसरे ज़िले के कुछ खास दर्शनीय स्थलों के विषय में बताने जा रही हूँ। तो मेरा ये वीडियो पसंद आए तो ज़रूर इसे लाइक और सब्सक्राइब करें। सबसे पहले मैं आप लोगों को बिहार के विषय में कुछ बता देती हूँ। बिहार भारत का एक खूबसूरत राज्य है, जो कि चारों ओर से पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश, नेपाल और झारखंड से घिरा हुआ है। बिहार की राजधानी पटना है, जो कि पर्यटन के लिहाजे से एक शानदार डेस्टिनेशन है। बिहार राज्य गंगा और उसकी कुछ प्रमुख सहायक नदियों के उपजाऊ क्षेत्रों में बसा हुआ है। इसकी जानकारी के लिए बता दें कि बिहार नाम की उत्पत्ति के पीछे जो श्रेय है, यहाँ के निवास करने वाले बौद्ध सन्यासियों को जाता है। क्षेत्रफल की दृष्टि से बिहार भारत का बारहवां राज्य है। बिहार की सबसे खास बात आईआईटी और यूपीएससी की परीक्षाओं में यहाँ के रिज़ल्ट शीर्ष पर रहना है। तो आज हम लोग जिस शहर की बात करने जा रहे हैं वो है पटना। पटना के कुछ दर्शनीय स्थलों के विषय में आज मैं बताने वाली हूँ। तो चलिए दोस्तों, हम लोग देखते हैं कि पटना में कौन कौन से दर्शनीय स्थल हैं जहाँ पे पर्यटक आते हैं और वो देखने लायक जगह है। यह पटना का सभ्यता द्वार है। पटना महानगर की एक अलग पहचान के लिए यहाँ के तत्कालिक मुख्यमंत्री ने गांधी मैदान के उत्तर दिशा की ओर गंगा नदी के किनारे एक द्वार का निर्माण कराया, जिसका नाम सभ्यता द्वार है। यह बलुआ पत्थर से निर्मित चापनुमा स्मारक है। सभ्यता द्वार को मौर्य शैली वास्तुकला के साथ बनाया गया है। इसमें बिहार राज तथा पाटलिपुत्र की परंपराओं और प्राचीन संस्कृति की महिमा देखने के उद्देश्य से बनाया गया है। यहाँ प्रवेश पूर्णतः निःशुल्क है। यहाँ शाम को काफ़ी पर्यटक आते हैं।
यह है पटना का तारामंडल। पटना के इंदिरा गांधी विज्ञान परिसर में यह स्थित है। इसमें बच्चों के लिए बहुत ही तरह तरह की ऐसी कुछ अंतरिक्ष बनाई गई है जिसे देखने पर लगता है कि हम बिल्कुल अंतरिक्ष में आ गए हैं। तो यह एक काफ़ी रोचक स्थिति पैदा करती है किसी भी बच्चों के लिए। अगला है अगम कुआँ। मौर्य वंश के शासक सम्राट अशोक के काल का एक कुआँ गुलजार बाग स्टेशन के पास स्थित है। पास ही स्थित है एक मंदिर जहाँ स्थानीय लोगों के शादी विवाह का महत्वपूर्ण स्थल माना जाता है। यह है संजय गांधी जैविक उद्यान, जिसे संजय गांधी वनस्पति और प्राणी उद्यान या पटना चिड़ियाघर के नाम से भी जाना जाता है। भारत में बेली रोड पर स्थित है। इस पार्क को 1973 में एक चिड़ियाघर के रूप में जनता के लिए खोला गया था। यह पार्क पटना का सबसे अधिक पिकनिक स्थल है। यहाँ 2011 में अकेले नए साल के दिन छत्तीस हजार से अधिक लोग घूमने आए थे। यह है पटना का कुम्रहार परिसर। चंद्रगुप्त मौर्य, बिंदुसार तथा अशोककालीन पाटलिपुत्र के भग्नावशेष को देखने के लिए यह सबसे अच्छी जगह है। कुम्रहार परिसर भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग द्वारा संरक्षित तथा संचालित है और सोमवार को छोड़कर सप्ताह के हर दिन यहाँ 10 बजे से 5 बजे तक दर्शक देखने के लिए आ सकते हैं, इसका आनंद उठा सकते हैं। तख्त श्री हरमंदिर साहब पटना सिखों के दसवें और अंतिम गुरु गोविंद सिंह की जन्मस्थली है। नवम गुरु श्री तेग बहादुर के पटना में रहने के दौरान गुरु गोविंद सिंह ने अपने बचपन के कुछ वर्ष पटना सिटी में बिताए थे। बालक गोविंद राय के बचपन का पंगूरा या उसे पालना हम कह सकते हैं, लोहे के चार तीर, तलवार, पादुका तथा हुक्मनामा यहाँ गुरुद्वारे में सुरक्षित है। यह स्थल सिखों के लिए अति पवित्र है। महावीर मंदिर संकट मोचन राम भक्त हनुमान मंदिर पटना जंक्शन के ठीक बाहर बना हुआ है। न्यू मार्केट में बने मस्जिद के साथ खड़ा यह मंदिर हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक है।
यहाँ बहुत ही दूर दूर से लोग अपनी मनोकामना को लेकर आते हैं। बुद्ध स्मृति पार्क बिहार की राजधानी पटना के पटना जंक्शन रेलवे स्टेशन के पास 22 एकड़ ज़मीन पर 125 करोड़ रुपए की लागत से बना यह उद्यान है। इसके मध्य में 200 फीट ऊँचा एक स्तूप बनाया गया है। इसमें छह देशों से लाए गए बुद्ध अस्थि अवशेष की मंजूषाएँ रखी गई हैं। 27 मई 2010 को बुद्ध पूर्णिमा के दिन तिब्बतियों के धर्मगुरु दलाई लामा ने इसे जनता को समर्पित किया। उन्होंने इस स्तूप को पाटलिपुत्र करुणा स्तूप का नाम दिया। यह दुनिया भर के बौद्ध पर्यटकों के लिए आकर्षण का केंद्र है। रात के समय यहाँ जो लाइट वाला फव्वारा दिखाई देता है, वो काफ़ी रोचक होता है। यह है शहीद स्मारक। शहीद स्मारक बिहार विधानसभा के मुख्य प्रवेश द्वार के सामने बना हुआ है। यह स्मारक पटना के स्कूलों से आज़ादी की लड़ाई में जान देने वाले सात शहीदों के प्रति श्रद्धांजलि है। 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन के समय विधानसभा भवन के ऊपर भारतीय तिरंगा फहराने के प्रयास में मारे गए पटना के इन शहीदों को याद रखने के लिए बिहार के पहले राज्यपाल जयराम दास दौलत राम ने 15 अगस्त उन्नीस को इस स्मारक की नींव रखी थी। प्रख्यात मूर्तिकार देवी प्रसाद राय चौधरी द्वारा इन भव्य आदमकद मूर्तियों को इटली में बनाकर यहाँ लाया गया था। यह है पटना का पटना संग्रहालय। बिहार के पटना शहर में ही स्थित है, जो संग्रहालय जादूघर के नाम से भी जाना जाता है। पटना संग्रहालय 1917 में बना बिहार का पहला संग्रहालय है। यह है बिहार संग्रहालय। पटना में निर्मित एक आधुनिक कला संग्रहालय है, जिसका नाम बिहार म्यूजियम है। यह अगस्त 2015 में आंशिक रूप से खोला गया था। अगस्त 2015 में बच्चों के संग्रहालय, मुख्य प्रवेश क्षेत्र और एक अभिविन्यास थिएटर सार्वजनिक रूप से केवल एक ही हिस्सा खोल दिया गया था। बाद में अक्टूबर 2017 में शेष जगहों को भी खोल दिया गया। यहाँ बहुत ही अलग अलग तरह के अवशेषों को रखा गया है। मिथिला पेंटिंग से लेके बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे रखी गई हैं। बिहार की बहुत सारी जानकारियाँ यहाँ पर मिलती हैं और पुराने समय की बहुत सी चीज़ों को संग्रहित किया गया। यह सदाकत आश्रम है, जो देश रत्न राजेंद्र प्रसाद की कर्म भूमि है।
यह है दरभंगा हाउस, इसे नवलखा भवन भी कहते हैं। इसका निर्माण दरभंगा के महाराज कामेश्वर सिंह ने करवाया था। गंगा के तट पर अवस्थित इसमें पटना विश्वविद्यालय के स्नातकोत्तर विभागों का कार्यालय है। इसके परिसर में एक काली मंदिर भी है, जहाँ राजा खुद अर्चना किया करते थे। यह है पटना का गोलघर। 1770 ईस्वी में इस क्षेत्र में आए भयंकर अकाल के बाद अनाज भंडारण के लिए बनाया गया था। यह गोलाकार इमारत अपनी खास आकृति के लिए प्रसिद्ध है। सत्रह सौ छियासी ईस्वी में जॉन गास्ट्रिंग द्वारा निर्माण के बाद ये गोलघर पटना शहर के प्रतीक चिन्ह बन गए। दो तरफ़ बनी सीढ़ियों से ऊपर जाकर पास ही बहने वाली गंगा और इसके परिवेश का शानदार नज़ारा किया जा सकता है। शेर शाह की मस्जिद। अफगान शैली में बनी यह मस्जिद बिहार के महान शासक शेर शाह सूरी द्वारा 1540 से 1545 के बीच बनवाई गई थी। पटना में बनी यह सबसे बड़ी मस्जिद है। पादरी की हवेली सन 1772 में निर्मित बिहार का प्राचीनतम चर्च बंगाल के नवाब मीर कासिम तथा ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच की करवाहटों का गवाह है। यह गांधी मैदान बिहार की राजधानी पटना में स्थित एक प्रख्यात और ऐतिहासिक मैदान है। यहाँ पर महात्मा गांधी का विश्व भर में सबसे लंबी प्रतिमा स्थापित है। पटना एयरपोर्ट पटना में संजय गांधी जैविक उद्यान के पास स्थित है। यह हवाई अड्डा संजय गांधी जैविक उद्यान और फुलवारी शरीफ रेलवे स्टेशन के बीच है। यह बहुत ही खूबसूरत एयरपोर्ट है। यह है किला हाउस, जिसे जालान हाउस भी कहते हैं। दीवान बहादुर राधा कृष्ण जालान द्वारा शेरशाह के किले के अवशेष पर निर्मित इस भवन में हीरे जवाहरात तथा चीनी वस्तुओं का एक निजी संग्रहालय भी है। शाम के समय यहाँ का नज़ारा काफ़ी रोचक दिखाई देता है। यह है महात्मा गांधी सेतु, जो पटना से वैशाली जिला को जोड़ने के लिए गंगा नदी पर उत्तर दक्षिण की दिशा में बना एक पुल है। यह दुनिया का सबसे लंबा एक ही नदी पर बना सड़क पुल है। इसकी लंबाई 5750 मीटर है। भारत की प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी ने इसका उद्घाटन मई उन्नीस सौ बिरासी में किया था। इसका निर्माण गैमोन इंडिया लिमिटेड ने किया था। वर्तमान में यह राष्ट्रीय राजमार्ग 19 का हिस्सा है। तो इस तरह आज हम लोगों ने पटना के बहुत सारे दर्शनीय स्थान को देखा।
तो एक भारत श्रेष्ठ भारत में आज इतना ही। अगले वीडियो में फिर हम लोग किसी खास दर्शनीय स्थान को लेकर उपस्थित होंगे और जानेंगे कि बिहार में और भी कितने दर्शनीय स्थान हैं। धन्यवाद।